हेलो गाइस तो कैसे आप सब तो गाइस आपने अकसर देखा होगा कि जब भी आप अपने computer या laptop पर काफी देर तर काम करते हैं तो गाइस आपकी आखों में काफी दर्द सा महसुस होता है और आपको काफी थकान सी महसुस होती है गाइस ऐसा इसलिए होता है क्योंकि computer या laptop के अंदर कुछ blue color के lights होती है जो कि आपकी आखों को काफी effect करती है तो गाइस इस problem से बचने के लिए आपको मैं बताना चाहूंगा कि windows के अंदर एक ऐसा option होता है जिसको use करके आप इन blue lights को कम कर सकते हैं जिससे आपकी आखों पे इसका असर नहीं पड़ेगा तो चलिए आपको बताते हैं गाइस उस option का नाम है night lights गाइस अगर आप windows 10 यूज कर रहे हैं तो गाइस उसके अंदर ये by default option होता है तो चलिए आपको बताते है night light कैसे use करते हैं इसके लिए आप अपने desktop पर आएंगे और यहाँ पर left hand में नी अगर आप प्रेस करेंगे window प्लस आई तो गाइस आप इस option को डायटी ओपन कर सकते हैं इसके बाद आपको क्या करना है इसके बाद यहाँ पर आएंगे left hand में यहाँ पर system पर click करेंगे उसके बाद गाइस यहाँ पर आप right hand में आएंगे तो यहाँ पर आपको एक option दिखा करेंगे तो गाइस आप देखेंगे कि जो अभी जो system की जो blue light से हट चुकी है और अभी जो light है हमारी कुछ yellowish type की प्ली type की कुछ हो गई है जो कि हमारी आखों को effect नहीं करती ठीक है तो अभी यह option on हो चुका है इस तरीके से आप जो night light है उसको on कर सकते है ठीक है उसके बा ज्यादा मतलब dim करना चाहते हैं डाक करना चाहते है यलो को तो guys आप इसको बढ़ाएंगे तो guys यह जो yellow color हो बढ़ता जाएगा आप अपने इस आप से जैसा आपको shoot करता है आप उस तरीके से night जो light है उसको adjust कर सकते है यहां से ठीक है उसके बाद guys अगर आप नीचे आए schedule कर ठीक है अब यह on है मैंने on किया होगा ठीक है आपको शुरू में कुछ इस तरीकी का दिखाए देगा आप इस पर क्लिक करेंगे तो यह option on हो जाएगा इसका मतलब यह है कि आप चाहें अगर आप चाहते हैं कि मतलब रात को 7 बज़े के बाद या फिर 9 बज़े के बाद जो night mode है night light है वो अपने आप ही on हो जाए और सुबह साथ बसते ही यह option बंद हो जाए ठीक है हमने 9 बज़े इसको on किया क्योंकि 9 बज़े रात हो जाती है ठीक है और रात की ट करते हैं तो जैसे ही रात को 9 बज़ेंगे मैंने 9 बज़े पर सेट किया हुआ है तो नौ बसते ही जो night light option है वो अपने आप ही on हो जाएगा और सुबह साथ बज़े ही यह अपने आप ही off हो जाएगा तो यहां से आप अपने हिसाप से time set कर सकते हैं ठीक है उसके बाद यहा यहां पर आप चाहें तो close कर सकते हैं अभी आप देखेंगे कि जो हमारी system के light है वो थोड़ी dim हो चुकी है और थोड़ा yellowish type के यहां पने color आपको दिखाई दे रहा है तो guys मैं आपको बताना चाहूंगा कि एक shortcut तरीका भी है night light को on करने का अगर आप windows 10 यूज़ कर रहे है तो guys आप नीचे आएंगे यहां पर आपको right hand में एक option दिखाई देगा notification का ठीक है इस पर click करेंगे तो guys यहां पर बहुत सारे option दिखाई देगे तो यहां पर आपको एक option दिखाई देगा night light का अभी यह on है इस पर click करेंगे तो guys यह बंद हो जाएगा ठीक है उस पर अग आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक शेर कमेंट ज़रूर करें चैनल पर पहली बार आएं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोलें तो गाइस मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमश्कार झाल